Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number 26। A piece of ductile metal is in the form of a cylinder of diameter 1 centimeter and length 5 centimeter. It is drawn out into a wire of diameter 1 mm. What will be the length of the wire so formed? तो कह रहा है कि a piece of ductile metal, तो एक मेटल है जो ductile है। अच्छा, what is the meaning of ductile? देखिए, ductile और मॉलेबिलिटी, मतलब डक्टिलिटी एंड मॉलेबिलिटी, ये दो ऐसे वर्ड होते हैं जो साइंस में यूज होते हैं metals and non metals chapter में, ठीक है। डक्टिलिटी, डक्टिलिटी एंड एक होता है क्या, मॉलेबिलिटी, मॉलेबिलिटी। तो इन दोनों का मतलब क्या होता है कि प्रॉपर्टी होती है मेटल्स की, ठीक है, मेटल्स की प्रॉपर्टी होती है। तो मॉलेबिलिटी बताती है कि वह प्रॉपर्टी मेटल्स की होती है जिसके कारण मेटल्स को पीट पीट करके हम चादर के रूप में या फिर सीट के रूप में कन्वर्ट कर सकते हैं, तो उसे बोलते हैं क्या, मॉलेबिलिटी। और डक्टिलिटी का मतलब होता है कि किसी भी मेटल को, मतलब कि बहुत सारे मेटल्स को जो ductile होते हैं उनको हम क्या करते हैं, खींच करके, मतलब ड्रा करके, खींच करके लंबा वायर बना सकते हैं। जैसे कि कॉपर वायर होते हैं या एल्यूमिनियम वायर्स होते हैं, तो उनको खींच करके नहीं बनाते हैं वायर्स, और उसका यूज करके हम करते हैं क्या, इलेक्ट्रिसिटी का ट्रांसमिशन करते हैं। ओके, तो डक्टिलिटी वो प्रॉपर्टी है, मतलब कि खींच करके वायर के रूप में कन्वर्ट कर पाना, ये मेटल्स को हम कर पाते हैं, नॉन मेटल्स को हम खींचेंगे तो टूट जाएगा, ठीक है। तो यही प्रॉपर्टी होती है। तो वही कर रहा है कि a piece of ductile metal, ऐसा मेटल है जो ductile है, ductile मतलब कि उसको खींच करके लंबा बनाया जा सकता है। अब क्या किया जा रहा है उसको, is in the form of a cylinder. अब अभी फिलहाल में वो सिलेंडर के फॉर्म में है और इसका जो diameter है वो दे दिया है, मतलब यहाँ से यहाँ तक जो लेंथ है वो दे दिया है वन सेंटीमीटर, और उसका लेंथ भी दे दिया है फाइव सेंटीमीटर, और ये जो है फाइव सेंटीमीटर लेंथ का भी है, ठीक है। ductile मेटल का दे दिया है ये लेंथ और breadth, sorry diameter and length. It is drawn out into a wire of diameter one M M. अब इसको जो है खींच करके इतना बड़ा कर दिया गया, वायर बना दिया गया, और इसका जो diameter है, ये जो diameter है वो दे दिया है, diameter यदि दे दिया one M M, one M M का मतलब कितना होता है, वन अपॉन टेन सेंटीमीटर, ठीक है, one upon ten centimetre. Okay, ठीक है, तो diameter दे दिया है। अब पूछ रहा है कि इसका लेंथ कितना होगा, what will be the length, means height इसका पूछ रहा है एक्चुअली। ओके, तो what will be the length of the wire so formed. तो ये वायर है, मतलब सिलेंड्रिकल वायर भी होगा, वायर भी होगा तो क्या होगा, सिलेंड्रिकल ही होगा। तो इसका diameter इसलिए दे दिया है यहाँ पर वन पॉइंट टेन सेंटीमीटर, और इसका लेंथ पूछ रहा है, मतलब कि हाइट पूछ रहा है एक्चुअली। ये वायर भी सिलेंड्रिकल ही होगा तो हाइट ही पूछ रहा है एक्चुअली यहाँ पर। ओके, ठीक है, तो यहाँ पर क्या कॉन्सेप्ट लगेगा, तो यहाँ पर जो कॉन्सेप्ट लगेगा सॉल्व करने के लिए वो यही है कि ये जो ductile मेटल का जो वॉल्यूम होगा यहाँ पर, वही वॉल्यूम वायर जब खींच करके बना लेंगे हम तब भी उतना ही वॉल्यूम होगा, मतलब कि volume of ductile metal is equal to volume of wire. तो हम लिख लेंगे यहाँ पर कि we know that we know that volume of volume of cylindrical volume of uh, cylindrical ductile metal ductile metal is equal to volume of the wire volume of the wire drawn. Okay तो यहाँ से हम क्या करेंगे, volume of cylindrical ductile metal, इसका वॉल्यूम कितना होगा, तो पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है। तो यहाँ पर एच क्या दे दिया है, फाइव सेंटीमीटर। देखिए जो एच है ना वो लेंथ के बराबर हो जाएगा, तो वही लेंथ हम लोग यूज करेंगे, तो पाई आर स्क्वायर एच हम यूज करते हैं, पाई। अच्छा यहाँ पर निकालना क्या हमें है, what will be the length of the wire so formed, तो जो लेंथ जो बनेगा वायर का वो कितना लंबा होगा ये पूछ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको भी लिखना पड़ेगा कि लेट, तो पहले पहले हम यहाँ पर लिख लेंगे, हम ये बताना आपको कभी कभी भूल जाते हैं किसी किसी क्वेश्चन में, जो पूछा रहेगा पहले ना उसको हम लेट कर लेते हैं, ठीक है। तो पहले पहले आप यहाँ पर लेट कर लीजिएगा, let let the let the length length of the wire so formed be x centimetre मान लीजिए, मान लीजिए कि ये एक्स सेंटीमीटर है, ठीक है, सब कुछ सेंटीमीटर में हम यूज कर रहे हैं, ठीक है। तो volume of cylindrical ductile metal क्या हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर एच, यहाँ पर हम यूज करेंगे पाई आर स्क्वायर एच, यहाँ पर जो आर यूज करेंगे वो ductile मेटल का रेडियस यूज करेंगे, is equal to volume of wire कितना होगा, तो ये भी pi r square, sorry pi r square h ही होगा यहाँ पर, लेकिन जो आर और एच यूज करेंगे वो इसका यूज करेंगे, ठीक है। तो ये बस ध्यान रहे, पाई आर स्क्वायर एच, तो पाई की वैल्यू है आप जानते हैं twenty two by seven into R की वैल्यू यहाँ पर देखिए ductile मेटल की आर कितना होगा, तो यहाँ पर diameter दे दिया है वन सेंटीमीटर, तो आर होगा one upon two, one upon two का होल स्क्वायर, ये diameter दिया हुआ है, ठीक है, यहाँ दे दिया है diameter जो है वन सेंटीमीटर है, तो वन अपन टू कर देंगे तो ये हो जाएगा रेडियस, तो इतना हो जाएगा इंटू एच, हाइट कितना है, height is the length of the ductile metal, मतलब फाइव सेंटीमीटर इंटू ये हो जाएगा five centimetre equal to pi की वैल्यू यहाँ पर लिख दीजिए twenty two by seven into यहाँ पर जो रेडियस होगा वो रेडियस ऑफ दिस वायर, तो रेडियस का यहाँ पर diameter दे दिया है कितना, वन एम एम, मतलब कि वन अपन टेन सेंटीमीटर, तो इसका रेडियस कितना हो जाएगा, रेडियस हो जाएगा वन अपान ट्वेंटी सेंटीमीटर, ठीक है, मतलब कि टू से डिवाइड कर देंगे इसको, यहाँ पे यूज करेंगे वन अपान ट्वेंटी का स्क्वायर इंटू एच, हाइट मतलब ये कितना लेंथ है इसका, height means length of the wire, तो हाइट को हमने माना है यहाँ पर एक्स, यहाँ चूज कर लेंगे एक्स, और यही अब एक्स को फाइंड करना है, ठीक है। तो सॉल्व कर लेते हैं इसको, तो ये मिल जाएगा आपको twenty two by seven into ये मिल जाएगा one upon four into five equal to Twenty two by seven into ये हो जाएगा वन अपान टू जब four four hundred into x. अब ध्यान दीजिएगा यहाँ पर यहाँ पर ये ट्वेंटी, ये जो पूरी तरह से कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है। और अब जो है एक्स की वैल्यू निकालना है तो एक्स बराबर हो जाएगा, ये फोर हंड्रेड से बस मल्टीप्लाई कर देंगे इधर राइट हैंड साइड में, मतलब कि मिल जाएगा हमें one upon four multiplied by five into one upon into four hundred, sorry into four into four hundred, ठीक है। ये फोर हंड्रेड से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो इतना टोटल में, इतना टोटल में जो है मल्टीप्लाई हो जाएगा फाइव फोर हंड्रेड से। क्या आएगा यहाँ पर देखिए फोर वन फोर और ये कटेगा तो मिल जाएगा हंड्रेड और हंड्रेड इंटू फाइव मिल जाएगा फाइव हंड्रेड, तो फाइव हंड्रेड सेंटीमीटर आ गया। तो it implies x equal to हो गया फाइव हंड्रेड सेंटीमीटर, लेकिन हम फाइव हंड्रेड सेंटीमीटर को लिख सकते हैं फाइव मीटर, है कि नहीं। इसको जब मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो फाइव मीटर आएगा, तो लिख सकते हैं कि hence hence the length of the wire is equal to five centimeter, sorry five hundred centimeter या फिर लिख सकते हैं five meter. And this is your final answer. Thank you so much for watching. Bye.